नमस्कार आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है इस वीडियो में मैं एक केवल पैटर्न आप लोगों को बताने जा रही हूं इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं यह 13 फंदे का डिजाइन है और इसमें मैंने दोनों तरफ 15 फंदे डाल ले हैं यह मैंने काउल इसे यदि आप स्वेटर में डालते हैं तो यह जो मैंने 15 फंदे डाले हैं दोनों तरफ आप 10 फंदे के बाद भी इस डिजाइन को रिपीट कर सकते हैं बहुत ही कुपसूरत डिजाइन है यह 13 फंदे का डिजाइन है और यदि 10 फंदे दोनों तरफ 10-10 फंदे डालेंगे तो इस तरह से आप इस डिजाइन को किसी भी प्रोजेक्ट में सेट कर सकते हैं जली देखते हैं इस डिजाइन को कैसे बनाएंगे इसमें मैंने 25 फंदे लिए हैं 6-6 फंदे दोनों तरफ उल्टा डालेंगे और बीच में 13 फंदे में ये डिजाइन बनाएंगे ये फास्ट रू में दिखें पहला फंदा उतार लेंगे उसके बाद 5 फंदा उल्टा बोनेंगे दो तीन चार और ये 5 फंदा उल्टा हो गया इसके बाद धागा पीछे करेंगे और 6 फंदा सीधा बोनेंगे वहुत ही आसान पैटर्न है ये ये छे फंदा सीधा हो गया इसके बाद एक फंदा उल्टा बीच में बुनेंगे फिर छे फंदा सीधा बुनेंगे तीन, चार, पांच और ये छे फंदा हो गया ये जो बीच में उल्टा फंदा है इसे रॉंग साइट से सीधा बुनेंगे बाकी सभी फंदों को उल्टा बुनना है इसके बाद देखिए छे फंदा सीधा बुनने के बाद धागा आगे करेंगे पांच फंदा उल्टा बुनेंगे आखरी का फंदा इसे सीधा बुननेगे अधी आप स्वेटर में डियाइन डालते हैं तो पांच या दस फंदे के बाद फिर से इस 13 फंदे को डिपीट करेंगे ये दिखिए ये रॉंग साइट है wrong side में ये जो सीधा फंदा दिख रहा है, बीच में इसे सीधा बुनेंगे, बाकी सभी फंदों को उल्टा बुनना है wrong side में hard slime में इसी तरह से बुनेंगे, cable बीच के एक फंदे को सीधा बुनेंगे, बाकी सभी फंदों को उल्टा बुनना है यह देखिए यह जो बीच में फंदा दिख रहा है सीधा इसे केबल सीधा बूनेंगे बाकी सभी फंदों को बचे हुए फंदों को उल्टा बून लेना है आकरी का फंदा उसे सीधा बूनेंगे यह थर्ड रो है थर्ड रो को फर्स्ट रो की तरह ही बूनेंगे पहला फंदा उतार लेंगे उसके बाद पांच फंदा उल्टा बूनेंगे धागा पीछे करेंगे अब यह छे फंदा सीधा हो जाएगा फिर से धागा आगे करेंगे अब और यह एक फंदा उल्टा बूनेंगे इसके बाद फिर छे फंदा सीधा इसके बाद जो यह पांच फंदा उल्टा है इसे पहले उल्टा बूनेंगे आखरी का फंदा आखरी का फंदा इसे सीधा बूनेंगे रोंग साइड से फिर उसी तरह से बूनेंगे इस तरह से 10 सलाई तक बुनेंगे, यह 3rd row है, wrong side से केवल, यह जो बीच में फंदा दिख रहा है, इसे सिधा बुनेंगे, बाकी सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे, यह देखिए, गार ट्रेश्टिस की यह दो लाइने दिख रही है, ऐसी 5 लाइने और बना लेंगे, उस में फंदों को ट्विस्ट करेंगे, बस एक सलाई में ही यह दिजाइन बनता है, उसके अलावे फिर 10 सलाई इसी तरह से 6 फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा, फिर 6 फंदा सीधा करते हुए बुनेंगे, फिर जब 11 सलाई आईगी तो इस ट्विस्ट करेंगे, देखिए, यहाँ पर जैसे फंदों को मैंने ट्विस्ट किया है, उसी तरह से इस ट्विस्ट इजाइन को बनाएंगे, यह दस सलाई के बाद फिर आपको दिखाते हैं, यहाँ पर देखिए, यह मैंने दस सलाई बना लिया है, यह देखिए, गार्टर इस्टिस की 5 लाइन ने दिख यह पांस लाइन इस तरह से पुड़ा हो जाने के बाद, अब इसमें फंदों को ट्विस्ट करेंगे, देखिए कि इस तरह से घुमाएंगे, इसके लिए पहले सबसे पहले, पहला फंदा उतार लेंगे, उसके बाद 5 फंदा को उल्टा बून लेंगे, धागा पीछे करें आप देखिए, यह जो टू प्उंटेड नीडिल है, इस तरह का एक नीडिल ले लेंगे, उस पर इन तीन फंदों को उतार लेंगे, जो यह छे फंदा है, इसमें से जो पहला तीन फंदा है, इसे इस लाई पे डाल लेंगे, इस लाई को आगे की तरफ इस तरह से कर फिर जो यह चौथा पाच्मा और छठा फंदा है इसे पहले बुनेंगे इस तरह से इन तीन फंदा को पहले बुन लेंगे उसके बाद देखिए यह जो तीन फंदा है इसे बुनेंगे इस तरह से यह तीन फंदा बाद में बुन लेंगे उसके बाद जो उल्टा फंदा है इसे उल्टा बुनेंगे फिर इस छे फंदा को उसी तरह से तीन फंदे को इस लाई पे डालेंगे अब इस लाई को बैक की तरफ से कर देंगे और जो यह 4th, 5th और 6th फंदा है इसे पहले बुनेंगे फ्रंट की तरफ से इस तरह से पहले इन तीनों फंदा को बाद वाले तीनों फंदा को आगे की तरफ से बुन लेंगे उसके बाद फिर इन तीनों फंदा को जो केबल नीडिल पर मैंने डाला है उस पर रखे फंदों को बुनेंगे इस तरह से यह डिजाइन बन गया इसके बाद जो 5 फंदा उल्टा है उसे उल्टा बुनेंगे आखरी का फंदा इसे सीधा बुन लेंगे इस तरह से देखी यह डिजाइन तैयार हो गया है अब इस डिजाइन को फिर 1st रो जैसे बना थे उसी तरह से इस डिजाइन को continue करेंगे 10 स्लाई के बाद फिर इन फंदे को ट्विस्ट करेंगे ये 1 फंदा उल्टा जो है इसे wrong side से सीधा बुनेंगे और सभी फंदों को उल्टा बुनेंगे wrong side से कुछ नहीं करना है सीधी स्लाई में फिर first row की तरह ही 6 फंदा सीधा और 1 फंदा उल्टा फिर छे फंदा सिधा करते हैं उसके बाद जैसे इसमें फंदों को मैंने ट्विस्ट किया है उसी तरह से इसे ट्विस्ट करेंगे तो यह डिजाइन बन जाएगा आप किसी भी प्रोजेक्ट में इसे डालिये और जितना बड़ा बनाना चाहते हैं बनाए बहुत खुबसूरत डिजाइन है और बहुत ही आसान उमीद करते हैं कि यह डिजाइन आप लोगों को जरूर पसंद आएगा यहां देखिए फंदे को मैंने जिस तरह से ट्विस्ट किया है हर 10 स्लाई के बाद 11 स्लाई में फंदे को इसी तरह से ट्विस्ट करेंगे मैंने इसे दो सेड में दो कलर में बनाया है एक लाइट सेड है जिससे एक डिजाइन बनाया है उसके बाद फिट दो डिजाइन डार्क सेड से बनाया है उमीद करते हैं कि यह डिजाइन आ झाल झाल